नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बहुत ही बढ़िया होंगे। आज की जो kitchen tips है ना, आपको बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगने वाली हैं, तो मुझे अपना फेवरेट टिप तो बताना ही है। साथ में मेरा इंस्टाग्राम हैंडल भी फॉलो कीजिए ताकि आपको और अपडेट्स मिल सकें। और बढ़ते हैं हमारी सबसे पहली टिप की तरफ। सबसे पहली टिप हमारी ये है कि जब भी हम ना घर पर न्यू किचन टाल लेकर आते हैं या फिर कोई भी कपड़ा लेकर आते हैं और उसको यूज़ करने से पहले ना हमें उसकी सफाई बहुत अच्छे से कर लेनी चाहिए, उसका क्लीनिंग प्रोसेस। तो यहाँ पर मैं मार्केट से किचन टाल लेकर आई थी और मुझे बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगे ये, और कुछ छोटे हैं कुछ बड़े हैं ताकि टिफ़िन बॉक्स में भी इनमें से कुछ यूज़ हो जाए। तो इनके क्लीनिंग प्रोसेस की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले तो हम लेंगे गर्म पानी। जी हाँ, गर्म पानी लेंगे, इतना कि उंगली डिप हो जाए पर होना वो गर्म पानी ही चाहिए। तो इसके साथ यहाँ पर है विनेगर। आप विनेगर नहीं है घर पे, नींबू है तो नींबू का यूज़ कर सकते हैं, पर मार्केट में नींबू बहुत महँगी हैं तो इससे बढ़िया विनेगर ही ले आइए। थर्ड है यहाँ पर विम लिक्विड। अगर आपके पास विम लिक्विड नहीं है तो हल्की सी यहाँ पर सर्फ डालेंगे। तो विम लिक्विड की भी मैंने दो से तीन बूंदें डाली हैं और दो मैंने बाउल तैयार किए हैं गर्म पानी के, विनेगर के और विम लिक्विड के, ताकि हम एक में डिप करें और दूसरे में रखते जाएं, क्योंकि ऐसा होता है ना कि जो इसके ऊपर बैक्टीरिया लगे होते हैं तो एक साथ सारे जो है कपड़ों के ऊपर चिपक जाते हैं, क्लॉथ्स के ऊपर। तो यहाँ पर इसलिए मैंने दो बाउल तैयार किए हैं। एक बाउल में अच्छे से मैं डिप करके निचोड़ कर दूसरे बाउल में डाल दूँगी। बस हमें यही सारे कपड़ों के साथ करना है। और देखिए यहाँ पर भी मैंने अच्छे से उसको डिप किया है और उसको निचोड़ दिया है और सेकेंड बाउल में डाल दिया है। इससे क्या होगा ना, जो एक पानी है वो ज़्यादा गंदा नहीं होगा, एक पानी जो है गंदा हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं जितने भी क्लॉथ्स थे ना उसको अच्छे से वॉश कर लिया है। और अगर आप भी घर में कोई भी ऐसा कपड़ा लेकर आते हैं जो किचन के काम में यूज़ होगा, ऑब्वियस है खाने की चीज़ों में यूज़ होगा, तो हमें उसको बहुत अच्छे से डीप क्लीन कर लेना है। और यहाँ पर मैंने सारे जो कपड़े हैं ना किचन क्लॉथ्स के, इसमें डाल दिए हैं और अच्छे से हम सुखा कर इसका यूज़ कर लेंगे। उम्मीद है आपको यह हैक छोटा सा पसंद आया होगा। और हमारा जो दूसरा हैक है ना, हम घर पर ही जब काजल बनाना चाहते हैं, चाहे बच्चों के लिए चाहे अपनी आँखों के लिए, हम बादाम से ना डायरेक्ट गैस पर जो है उसको बनाने की कोशिश करते हैं। इससे क्या होता है कि ना हमारी उंगलियां जो है उस पर जो है गर्म हीट ज़्यादा आ जाती है। तो यहाँ पर ना मैंने बिल्कुल कम आंच पर एक हल्की सी सुई का, छोटी सी सुई का यूज़ किया है। सुई में डालने से क्या होगा ना, एक तो हीट जल्दी से नहीं पकड़ेगा और हमें क्या करना है, हल्का सा ना बादाम को गैस के ऊपर रखना है। जब एक से दो बार आग पकड़ लेगा ना तो गैस को बंद करना है और जस्ट हमें तीस से चालीस सेकंड वेट करना है और बहुत ही बढ़िया जो है आइज़ के लिए काजल तैयार हो जाएगा। तो आप क्या कर सकते हैं ना, ऐसे ही जो है बादाम को अच्छे से एक से दो बार और करके ना तो इसका जो काजल है वो तैयार कर सकते हैं और डायरेक्ट आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये टिप अच्छी लगी होगी।
अगली टिप भी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है क्योंकि मैं इसका बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ। ये है ऑडी यूनी रैप्स। ये नॉर्मल जो है पेपर नहीं है, बहुत ही ज़्यादा नेचुरल पेपर है और इसमें केमिकल्स भी नहीं है। और सबसे ख़ास बात ये है ना कि इसमें जो है कटर इसी के साथ मिलता है, तो हमें कैंची से कट करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, बहुत इजीली कट हो जाता है। आप इससे जो है अपनी रोटी को पैक कर सकते हैं टिफ़िन बॉक्स में, आप इससे बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। मैं रोटी वगैरह इसमें पैक करती रहती हूँ, पर आज ना मैं यूज़ करूँगी इसको अपनी बची हुई सब्जियों को रैप करने में। जी हाँ, बची हुई सब्जियों में रैप करेंगे ना और इसमें रैप करेंगे तो बिल्कुल भी केमिकल आपकी सब्ज़ी के ऊपर नहीं लगेंगे। मैंने क्या किया था ना, घर पर हरा प्याज लेकर आई थी, पर उसका जो है कल यूज़ नहीं हुआ और जितना मुझे चाहिए ना उतना निकाल तो मैं लूँगी, पर बाकी का प्याज अगर मैं ऐसे ही फ्रिज में रख दूँगी ना तो ये बहुत जल्दी ही जो है बिल्कुल अपना मॉइस्चर और अपनी फ्रेशनेस खो देगा। तो मैं क्या करूँगी ना, इसमें से थोड़े से तो प्याज निकाल लूँगी ताकि मैं चटनी वगैरह बना सकूँ। बाकी के प्याज को मैं पराठों में यूज़ कर सकती हूँ और भी जो डिश बनाना चाहती हूँ, चाहे पास्ता, तो इसके लिए ना इसको क्या करना है, आपको यूनी रैप में, ऑडी यूनी रैप में अच्छे से रैप कर देना है और हमें जस्ट इसके अलावा कुछ नहीं करना और आप इसको एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं। इससे जो है आपका हरा प्याज बहुत ज़्यादा दिनों के लिए आप स्टोर कर पाएंगे और उसकी जो फ्रेशनेस है ना वो भी बनी रहेगी। हमें कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा इसमें एफर्ट डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और इसको अब हम ना एक जो है किसी भी चीज़ से बांध देते हैं, तो मैंने जिसमें से निकाला था ना हरा प्याज जिसके साथ बंधा हुआ था, उसी के साथ मैं इसको बांध दूँगी और एयर टाइट कंटेनर में इसको फोल्ड करके रख दूँगी। बहुत छोटा सा है कि पर हमारी जो सब्जियां होती हैं ना उनको फ्रेश रखने में ये बहुत ही ज़्यादा कारगर होता है, तो आप इसको एक बार ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। तो उम्मीद है आपको ये टिप भी बहुत ही बढ़िया लगी होगी और आपको मुझे बतानी है कि आपकी फेवरेट वाली टिप कौन सी है, ताकि मैं आपके लिए वैसी ही टिप्स लेकर आती रहूँ। और अगर आपको home organisation से रिलेटेड टिप जाननी है जो कि मैंने पिछली वीडियो में दे रखी है, तो ज़रूर से ज़रूर उस वीडियो को वॉच कीजिएगा ताकि मैं आपके लिए home organisation के लिए भी टिप्स लेकर आती रहूँ। और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। तो अच्छे से मैंने बांध दिया है, इसको रख दूँगी मैं एयर टाइट कंटेनर में और जब मन करेगा इसको फ्रिज में से निकाल कर इसको यूज़ कर लूँगी। उम्मीद है आपको ये छोटी सी टिप अच्छी लगी होगी। अब बढ़ते हैं हमारी अगली टिप की तरफ। अगली टिप हमारी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है क्योंकि हम क्या करते हैं ना, कद्दू बनाते हैं और उसको बनाने के ढंग जो है बहुत अलग-अलग होते हैं। तो कद्दू बनाने के लिए आज ना मैं आपके साथ एक जो मैं टिप फॉलो करती हूँ जिससे कि कद्दू बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है, वो दो टिप शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले तो हम इसमें डालेंगे उड़द की वड़ी, जिसको अमृतसरी बड़ी भी बोलते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर आप इसको एक बार कद्दू की सब्ज़ी में ट्राई करेंगे ना तो आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलने वाले हैं। तो सबसे पहले जो हमें वड़ी है ना उसको भूनना बहुत ज़रूरी है। डीप फ्राई भी कर सकते हैं पर आपको ज़रूरत नहीं है। आप शैलो फ्राई करेंगे ना, जस्ट उसको ब्राउन होने तक बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देने वाली है। बस कच्ची वड़ी का हमें यूज़ नहीं करना है।
हमें इसको भूनना है। और यहाँ पर इसका कलर जो है बहुत ही बढ़िया सा ब्राउन हो चुका है और बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। तो आप भी ना कद्दू की सब्ज़ी में इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसकी फुल रेसिपी आपको अगर जाननी है ना तो मेरे रेसिपी वाले चैनल पर अपलोडेड है, तो आई बटन में मैं लिंक दे दूँगी, आप ज़रूर देखिएगा। और सेकंड जो टिप है ना, इसमें मेथी दाना का ज़रूर यूज़ करना है और बहुत ही बढ़िया जो है आपको टेस्ट देने वाली है। उसके बाद कद्दू डालकर ना बड़ी को सबसे एंड में डालना है और इसको पकने के लिए पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ देना है। और ये जो कद्दू की सब्ज़ी है ना, पंद्रह मिनट में बनकर रेडी हो जाती है। तो आप ना इसको एक बार ज़रूर मेरी रेसिपी को एक बार चेकआउट कर लीजिएगा, नहीं तो आपको मैंने टिप्स तो बता ही दिए हैं, उससे आप जो है अपनी कद्दू को बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना सकती हैं। तो ये रहा कद्दू, बहुत ही बढ़िया लगता है पूरी के साथ। तो बढ़ते हैं हमारी अगली टिप की तरफ। हमारी जो ये टिप है ना बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि जो पालक के पत्ते होते हैं ना उसके ऊपर बैक्टीरिया बहुत होते हैं। अगर आप पालक के पत्तों को ना नॉर्मली वॉश करके कट करके यूज़ कर लेते हैं ना, तो आपके जो कई बार पेट में दिक्कत आ जाती है, इन्फेक्शन हो जाता है, तो उसी से बचने के लिए ना हमेशा आप पालक के पत्तों को ना एक बार उबाल लीजिए। उसके बाद चाहे आप उसको थोड़ा सा कट करके आलू पालक बनाइए या फिर उसको उबाल कर और मिक्सी में क्रश करके पालक की प्यूरी बनाइए, सूप बनाइए, पर उसको उबालना बहुत ज़रूरी है जिससे कि उसके बैक्टीरिया मर जाएँ। उम्मीद है आपको ये छोटी सी टिप अच्छी लगी होगी। और इसको उबालने के लिए आपको बहुत ज़्यादा टाइम की भी रिक्वायरमेंट नहीं है, जस्ट नमक डालिए। नमक से जो है ना कोई भी सब्जी हो या फिर आलू हो, बॉईल करने में बहुत कम समय लगता है। और पालक को तो जस्ट एक मिनट के लिए, एक से दो मिनट के लिए उबालेंगे ना तो बहुत जल्दी वो उबल जाएगी। उसके बाद गैस बंद कर दीजिए और आलू पालक या फिर पालक की कोई भी सब्जी बनाइए। तो उम्मीद है आपको आज के ये पांच hacks बहुत ही बढ़िया लगे होंगे। अपने फेवरेट वाला हैक मुझे ज़रूर बताना है। और अगर आपने मेरी ये कल वाली वीडियो नहीं वॉच की तो ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही अमेजिंग home organisation टिप बताए हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.